असम के हालातों को लेकर पिये मोदी ने ट्विट किया उन्होंने लिखा कि असम के अपने भाईयों और बहनों को आश्वस्त करना चाहता हूं कि क्या आपके पारित होने के बाद चिंता करने की कोई बात नहीं है मैं उन्हें आश्वस करना चाहता हूँ, कोई भी आपके अधिकारों पहचान और सुन्दर संस्कृति को नहीं छीन सकता है ये पलता, फूलता और विक्सित होता रहेगा मैं और केंद्र सरकार क्लॉस्ट छे के मुताबिक असमिया लोगों के राजुनितिक भाषाई, सांस्कृतिक और गुमी अधिकारों को समिधानिक रूप से जनक्षित करने के लिए पूरी तरह से प्रतिवद है तो ये वो ट्विट तो जिस तरह से नागरिक्ता संशोदन बिल को राज्य सभासी भी मन्जूरी मिल गई है उसके बाद अब संसत के बाद संग्राम सडकों पर देखा जा रहा पुर्वोतर राजु में मुखर होका लोग इस बिल का विरोध कर रहे हैं अब इस इस्तती को देखते हुए पिये मोधी ने खुद ट्विट कर वहां के लोगों को आश्वस्त करने की कोशिश की है साफतार पर उन्होंने कहा कि असम के भाई बेहनों को दरने की जरूरत नहीं है आपके अधिकार पहचान संस्कृति को कोई चीन नहीं सकता तो असम के लोगों के हितों की रक्षा होगी मैं इसको लेकर पूर्वोतर राजो और स्पेशली असम के लोगों को आश्वस्त करता हूँ